पूर्णिमा की रात को वीर नर्सिमा जी का नाम करण होना है इसलिए वीर नर्सिमा जी पहार पर से लक्षमी नर्सिमा जी की मुर्ति लाकर मंदिर में अस्थापित करके गाओं में कुम्ब अभिशेक करने वाले हैं इसलिए इस गाउं के ग्रामवासी और पैतालिस गाउं के सारे लोग लक्ष्मी नर्सीमा जी के मंदी के सामने तयार रहें यह सूचना सबको दी जाती है सारे गाउं के बड़े बुज़र्गों को बुलावा भीज दिया रहें चोटे तुम भी एक बार लिस्क देए ठीक है नमस्ताब आप सब विजय नगर से हैं ना आप रवीनाथ और यह आपके बड़े भाई कई यह हमें संदेशा मिला है मालिक कि मूर्ती स्थापना के लिए सारे गाउं में से हमारे गाउं को आगे रहना है इसलिए हम तीन दिन पहले ही आगे हैं मालिक इस्तापना के बाद रीति रिवाजों के अनुसार पूरे गाउं के साथ भगवान के दर्शन करने आएंगे मालिक इतने सालों के बाद लक्ष्मी नर्सिमा भगवान जी अपनी करुना दिखाएंगे नहीं चौधरी ये लक्ष्मी नर्सिमा भगवान की नहीं उनके आवतार स्वरूप हमारे भाया की महिमा है वीर नर्सिमा ठाकर सारे गाउं के लोग अपनी तैयारियां कर चुकी हैं लेकिन सिर्फ वो रुद्रनाथ शामिल नहीं हो रहा है तुम तो मर्दराज की पती हो ना दो दिन पहले ही तुम्हें तुम्हारे पती से मिला थे सब ठीक तो है अब क्या कहूं मालिक खुद मेरे पती ने अपने हाथों से मेरा मंगा सुद्र तोड़ दिया मेरो सिंदूर मिटा दिया उस शैतान रोद्रनाथा को ने मालिक कुझे माफ कर दीजिए मालिक चाल से पहले ही आप मर गए इस रुद्रा परिवार के रुद्र ना ठागुर के घर में पास्रे में हार होया मुर्गी के खेल में मुर्गी क्यों न मर जाए मरने की बात कान में नहीं पढ़नी चाहिए समझा साले कि रुख जाओ यह सब देवनी गाउं की ही औरते हैं ना तुम सब लोग इन ही औरतों के पती हो ना औरतों को तिलक मा लगाती है चूडियां मा पहनाती है बालों में पूल भी माही लगाती है और मर्द मिलता है मंगल सुद्र बांदे के बाद क्यों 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 है क्या नसीब है तुम सबका पती के हाथों ही विध्वा बन गई हो ऐसी किसमत दूसरी औरतों को कभी नहीं मिलता वर्ना वो नर्सिम्हा ठाकुन मेरे ही गाउं में धिंडोरा पिटवाएगा जाकर उससे कहतो सर्वत पढ़ने पर उससे जलाने के लिए लकडिया ले क्यों वो नर्सिमाई मर्द है क्या मैं नहीं हूं क्या हमारे गाउं की तरफ कभी आये तो तुम्हारा यहीं हालोगा ऐसा का मालिक अमने कांप की औरतों की इजद पर हाथ डाला उसने निकालो सल्वार बंकर गुस्टा तो देखो इसका तुझे घुष्टा आता है क्या हम तू हमसे कहेगा और हम तेरे पीछे चले जाएंगे इस फीर नर्सिमा ने जब से नाक पंचम का नाम करन लिया है उसके बाद से कोई भी काम कैसा भी काम इसकी अनुमति के बिला यहां नहीं हो सकता चाहे मैं भी क्यों नहूं हमारे खांदान से गाउं की भलाई के लिए अ कोई नहीं जानता इसलिए अकेले जाना है या सो लोगों के साथ जाना है इसका फैसला करने का हद सिर्फ नाक पंचम को है और इनकी इस फैसले को हम सभी को पूरी मानिता देनी होगी हाँ आप अपना फैसला सुनाए नाक पंचम जी उसका इंतजार पीड़ी-दर-पीड़ी हजारों सालों से करते आ रहे है जुक्चाओ वरना मैं तुम पे गोली चागा दूँगा हेलो हाँ सर चंदन सर अभी अभी अरेस्ट किया है इंडिया ही लेकर आ रहा हूं सर यस सर हेलो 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 सर वन सेकंड सर यहाँ पर सिगनल्स वीक है रहे हैं वन सेकंड सर होड़ रहे हैं जी समय करने पर पूरी का पता चल जाएगा यह सर मुझ से अब कोई नहीं बच सकता आर यू पार्टनर्स नो या लाइफ पार्टनर्स या गिटिंग मैरेट या इस बुट्टी को क्या बला हम लाइफ पार्टनर्स है क्यों नहीं है कैसे होगा चंदन पापा को मनाने के लिए बड़े पापा को कहा है इतना क्यों डरती हो ऐसा नहीं है बाबा बहुत रिस्पेक्ट है तुम्हें मेरे पापा के बारे में कुछ भी मालूम नहीं है इसलिए मैं वहाँ जो भी काम करता था वो मेरे पापा को पसंद नहीं आता था इसलिए जो मुझे पसंद है वो थ्रिल प्रोग्राम्स में यहां कर रहा हूं अब ही शोहेनी मिल गई है और प्यार हो गया है ऐसे आपने पापा से बहुशा इसे बढू कर शादी के लिए हां करवा दूंगा है डूंट रिटर गो प्लीज एलो और सिर्ट चंदन चंदन प्लीज राइप चंदन चंदन बहत प्लीज राइपना करें चंदण सिर्ट राइप करेंげ राइप चंदन रोब की जगव क destructive चंदन स्वित्यू राइप कालेस लिगवार घक कॉरनेन घ्म्चलम कमा रहे राइप बंख सब्चरा चंदन तर यह तो है तो फटीटियल्स कि यह वस्ट पेश्ट्स नेस तो ही अगर्वाल जाए ड्रवाल पादर्स ने महेंदर अगर्वाल तो है क्या वाइस यह वाट आपन दोक्टर यूनों हर यह इस लड़की का दिल बहुत कम जोर है किसी पी तरह का शॉकिंग न्यूज इन्हें मत देज़ेगा के तो ही नी डार्लिंग या गोइंग टू इंडिया टिकेट्स आथ कंफर्म लेकिन हमारी शादी का टिकेट अभी तक कंफर्म में हुआ ना तुम हमेशा शादी का क्यों टेंचन लेती हो मेरी स्वीट सोहिनी क्यों टेंचन ले रही हो चलो मुझे स्वीट से किस दे तो शादी के बाद ये सब कभी भी कर सकते हैं अरे यार तुम मेरी बीवी बनोगी उपर वाले ने पहले लिख दिया है हां ऐसा लिखा है यह मैं कैसे मान लो मेरी किसमत में तुम्हारा साथ लिखा है यह मैं प्रूव कर दूंगा ओके एक में लिखाये शादी, दूसरे में लिखाये नोग शादी, कमान, इसमें से एक उठाओ लाइफ का इतना important decision ऐसे चिट निकाल कर नहीं किया जा सकता इस नॉट जोक ये और कभी नहीं होने वाला अभी जो होने वाला है उसे प्रूव करके दिखाओं क्या वाच इट जरा आसमान में देखो तो इसमें लिखा है कि बारिश आएगी इसमें नहीं आएगी अगर बारिश आएगी तो ही हम दोनों के शादी होगी बारिश जरूर होगी अब देखती जाओ उठाओ बोला दाना बारिश जरूर आएगी और हमारी शादी होगी चिंदन प्लीज आसमान को देखो तुम्हें लगता है कि बारिश आएगी बारिश नहीं होगी ए सोहिनी चिंदन प्लीज बेटी कैसी हो? मैं चीकू पापा आप कैसे हो? मैं बहुत खुश हूँ बेटी तुम्हारी ब्यार के बारे में बड़े बापा ने बोला है तुम जिससे ख्यार करती हो उसी से तुम्हारी शादी करवा दूगा सच पापा ठांक्स पाप स्च्छी सब्सक्राइब के बीच में इतना गैप क्यों देता है पता है क्योंकि हमारी लाइफ को शेयर करने वाला आकर इस गैप को भर देगा इस लिए वहाद अच्छा लग रहा है चंदन क्या फिलिंग्स है यहाद कभी छोड़ूगे तो नहीं न जान चली जाएगी तब भी नहीं छोड़ूँगा नहींदू नहीं था सब्सक्तर इस नहींद झाले तो भी तो अच्छाव को प्रूछ आखा युश्छा भी अ यह क्या है सर इसमें उन मंदरों के ट्रस्ट का हिसाब है जिसमें आप हर साल पुजा करवाते हैं आप इने चेक करके सिगनेचर करते हैं इसे एनिवल आइटी एससमेंट के लिए भेजना है ठीक है हिसाब में कोई करवर नहीं होनी चाहिए ओके सर ये सारा पैसा भगवान का है जी सर्फ इतना ही नहीं ये सब लोगों का हमारे उपर विश्वास है मूर्ति की स्थापना होने के बाद ये सब उनको लोटाने की जिम्मेधारी हमारी है जी हाँ जी बहुत अच्छा हाँ मैं सफल लोगों हाँ जरूर आचारिया जीत है बोलो बेटा जंदन आपके लिए गुट नियूज है मैं सोहीनी नाम की लड़की से प्यार करता हूं अच्छा सच में डड़ी इसके घरवाले शादी के लिए तयार है हाँ तयार है ड़ी कैसी देखती है लड़की बहुत सुन्दर है ड़ी अच्छा रजेश्वरी हाँ भी आई जी क्या वाज बड़े खुश लग रहे हों मलेशिया का वातावरण कैसा है काफी कूल है डड़ी सब लोगों को गुश्या अच्छा अच्छा बुला लो एक खुश खबरी देनी है ठीक है डामाजी काव्या संतोष सब आजाओ बताइए न मुझे क्या पात है हमारे घर में एक पर्मानेंट गेस्ट आने वाली है आने वाली है मतलब जरूर कोई लड़की है यानि इस घर की होने वाली बहुत देखा मेरा किसना तेज रहेए चंदन तुमारे शादी के लिए तुमारी मा ने भी ग्रेंस इगनल दे दिया है इसका मतलब वो अभी फोन पर है क्या वो फोन पर नहीं है तहली इस पर खड़ा हुआ है चंदन अभी तुन पता अभी यहां कब आ गया अभी आया माँ फोन पर बात करते-गरते घर लेकिन पता चलिया मैं भी तेरा बाप हुँ बेटा इतना आसान नहीं है जटका देना हाई पापा हाई बड़ी पापा हाई माम हाई चोटू देती मेरे लिए क्या लाई देती हुना एक मिनिट यह तुम्हारे लिए और मेरे लिए देती हुँ बबा यह तुम्हारे लिए थैंक यू और मां यह सब चीजे नहीं चाहिए तो फिर क्या चाहिए मुझे उसकी तस्वीर चाहिए किसकी हमारे होने वाले दामाद की मतलब चंदन की एक मेट देती हुँ अरे सुनिये पहले मुझे दिखाए ना तर मां यह थी पाक प्या हुआ है लगा-लगा-लगा-लगा-लगा-लगा-लगा-लगा-लगा-लगा-लगा-लग फोटो दो चल भागियां से पापा यह है चंदर बहुत अच्छा है अब यहां अचारे जी मुझे बोलवा लेते तो मैं आना ही बढ़ा सुना है बेटा आया है आचारे जी सोच रहे हैं कि हम उसकी शादी कर दें जिस कारी के बारे में आप सोच रहे हैं उसमें विवा होना जरूरी है क्योंकि विवा होने के बाद ही पूजा संबन होगी ठीक परन्तु समय बहुत कम है मेरा आशरीश पसरे जांके साथ है याजमान बेटे की कुंडली के साथ साथ अगर बिटिया की भी कुंडली यहां होती तो दोनों की कुंडली मिला कर एक अच्छा सा मोहर्त निकाल देता इस लड़की की कुंडली तो अध्भूत है इसका जन्म अकारण नहीं हुआ उसके कदम यहां परते ही आपके वंश के प्रतिष्ठा बढ़ जाएगी दोनों की कुंडली के हिसाब से चार दिन के बाद ही विवाह का दिव्य मुहूर्त है चार दिन बाद ही शादी करेंगे तो फिर सगाई कब करेंगे जी जस्त अ मुवमेंट हाइए सब्सक्राइब फिर टोगिए वइट वेट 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 वान यह मेरे पापा है नमस्कार यह मेरी माँ है नमस्कार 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 मेम साब नहीं दिख रही है इस सोफे में नहीं आ सकी अरद्दी कि अरद्दी कि अपने डैडी से कहो कि परसोई आप सबको यहां आना है ओके छोटू कि भईया आने जाने की टिकट का बंदोबस्त करो ठीक है भईया तुम क्या सोच रही हो वो क्या है कि अब हमारी बेटी पराई घर में जाने वाली है यह सोचकर मनुदास हो रहा है अरे इसमें उदास होने वाली क्या बात है भावी बेटियां तो परायाधन होती ही है साथ समंदर पार करके यहां तक पहुंचे आप किस समधी जी का हम स्वागत करते हैं यह समझा नहीं यह साथ समंदर की बात क्या है अपपराव किदर गए अपपराव ओ रहे हैं तरने देना यू पीपुल लॉंसेंस मेरे बगड़ तुम लोग अंदर जाकर क्या करोगे अगर मुझे समझ के तो जीवन अमरिक जैसा अगर ना संद तो जीवन गटर जैसा घाये शहती हो टुम वसर्ण हो ऊंधा हो यूथ ृत्य लोगता हो यू उल जैजिवनगार खाता हूं पीन बार करी केच ंदू रिए हैं टेग तीन बार नहीं तो केच्ँ लूंर अगली संद रहे हो क्याया अगर फूल बत जैता ही अपना शन्या थे-sकान में लगा रुग जाए, रुग जाए अब जाए आई, लीज़ कम, आई, जालीज़ अंदर आए लाए लाँ चुस्टेरे चाला इला नाखलूनिले चुस्तुन जाला वाट्स यूर नेम? रोमा वाट्मा? रोमा? रोमा? मैं कुछ और सम्याता इस और राइट, लीज़ फास थैंक यू तड़की वाले आगा हैं, भाई शागत करो ये कौन है, हिलता दूलता प्राणी? मुझे नहीं पता है, हमारे गाहों के बाद खास आग्मी नहीं है डोन कन्फ्यूज, आपने आवो शादी के पहले संगीत होता है, वही डांस सिखाने आये हैं वो टोपी राजा इए, हट, दो राट इतने नाराज क्यों हो रहे हो, आपकी बाड़ी भरतनाट्यम के लिए सही है कि नहीं सिर्फ चेक कर रहा था जाके उसको चेक कर रहा है, माल डालूगा, जाओ उस तरब जा, जाओ यह मामुली घोडी नहीं है, यह अरेबियन घोडी लगती है यहां तो बस ऐसा ही होता है मेम साब को चंदन हल्दी लगा कर नहलाना चाहां तो बीच में भाग कर चली आई यह अभी हल्दी चंदन क्यों, इनका मतलब यह है कि, यह मतलब मतलब कुछ नहीं है वाप पराओ की तरह एक बात चार चार बार मत बोलिए, जो भी बताना है, शॉटकट में बताईए, अब बताईए ना यह हमारे यहां का ट्रेडिशन है, यह हल्दी लगाना, यह चंदन लगाना, यह शुरू से चलता आया है झालम झाल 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 कभी लोगों के सामने इतना घुस्से से नहीं आता तुम इसे अपनी गोशारा में बांध कर पता लगाओ यह क्या कर रही है उठो बैए साहब जी आज आपने मेरी बेटी की जान बचा ली अगर आप ना होते तो आज मेरी बेटी की जान चली जाती साहब आप भगवान है बच्चों को पैदा करना काफी नहीं को उनकी देख भाल भी करनी पड़ती है इह न शिक्वांजी की ए ही दे शाहब आप चेचा लोग यां लात क्या है यह हम क्या सुन्द है कि यह क्या है भीया हम सब लोगों के यहां पर होते हुए आपको आगे आने की क्या जरुवत थी युद्ध में नायक आगे होता है युद्ध खत्म होते ही नायक पीछे चला जाता है हमेशा पीछे रहकर चलने वाला नायक नहीं कहलाता छोटे इस खेल यह तो नशी की दवा है, यानि उस बैल को नशा देकर भीजा गया था, उसे गुसा दिलवाये गया था, आपके खिलाफ एक शड़ यंत्र है भाईया, उन्होंने ये कैसे सोचा कि वो बैल मुझे ही मालेगा, और किसके अंदर तलवार उठाने की ताकत है, करीबों का पेट से पहले आगे आते हैं, और ये बात वो अच्छी तरह जानता है, सुनो अर्विन, जरा पानी लेकर आओ, लीजी मालेगा, ये बताओ कि नशे की बारे में तुम्हें कैसे पता, कुछ लोगों को जीने के लिए सब सीखना पड़ता है, मैं भी उनी में से हूं भाया, तेरी काम पूरा हो गया, माली, क्या हुआ राजिंदर भाई, काम पूरा हो गया, साहब, आप तो दाता है, साहब, नमस्कार, माली, आपकी दी हुई अठनी से, वो विचारा कितना खुश हो गया, अठनी दू या आठ रुपे दू, उससे कुछ नहीं होता है, मेरे आशिरवात क का मतलब होता है, सब लोग बहुत इज़त करते हैं मेरी न, आपकी तो बात ही कुछ और है माली, मैंने गलत क्या कहा, अठनी अठनी सब लोग मुझे भी तो देखने दो, बेटी, मेरी रानी, दर्द हो रहा है बेटी, जड़ा सा हाथ तो हटाओना बेटी, मेरी बेटी को क इन नजर न लगे, इसलिए भगवानियों से नजर बचाने के लिए तीन तील दिये हैं, नाक हाथा लेकिन सुनती कहा हो, दर्द हो रहा है बेटी, ओ, दर्द नहीं होगा, तो और क्या होगा, बचपन में नाक नहीं छिदवाया, और अब छिदवाओगी, तो दर्द नही होगा, तो क्या मज़ा आएगा, अरे बचपन में इसे कहां पता था, कि इसके होने वाले पती को नतनी अच्छी लगेगी, लड़की के अगर नाक छिदवारी चाहे, तो वो और भी खूप सुरत लगने लगती है, और हर पती यही चाहता है कि उसके पत्ने खूप सुरत ल अगर इसमें नधनी पहनोगी, तो कितनी खूप सुरत लगोगी, जया आप ही ना जिए का कर रहे है तुँ, वो हमारे बच्चों के लिए जी, हम लोग इस घर के नौकर भले ही है, लेकिन जूटन खाने वाले नहीं, और तु अपने बच्चों को ये, जी, दाने दाने पर तो खाने वाले का नाम लिखा होता है, इन लोगों के छोड़े इस जूटन पर प जोटे, इन्हें बोलने से रोको मत, ये इनका खुसा नहीं बोल रहा, ये किसी घरीब के पेट से निकलने वाली भूख की आवास है, इसे तबाव मत, ये मेरे अकिले का दर्द हैं, आसपास के गाउं के सारे गरीबों का दर्द है, सारे गरेब इसी उम्बीद से जी रहे ह कि उस लक्ष्मी नर्सिमादी की मूर्थी की कब स्थापना होगी, और कब हम लोगों को एक दिन पेट बर कर खाना खाने को मिलेगा, हमेरे पुरोजों ने भी ऐसा ही इंतजार किया था मालिक, लेकि कुछ नहीं हुआ, और हम लोग इंतजार कर रहे हैं मालिक, हमारे बाद हमारे बच्चे, उनके बाद, उनके बच्चे, यह इंतिदार का सिल्सिला चलता रहेगा मालिक, मेरे आगे पीछे मेरी जैजैकार करने वाले लोग भूग से तडप रहें, और मैं यहां, मकमली बिस्तर पर सो कर एक राजा की तरह एश्वाराम कर रहा हूँ, क्या यही रा हो, यह आपने बिल्कुल सही, चाचा जी, विश्वनात आचारे जी आये हैं, नमस्ते, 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 मनोव आंच्या फलसिद्धी रस्त, बैठी, बुलावा बेजा था आपने, जे लक्षमी नरसिमा भगवान की मूर्ती की स्थापना का मुहर्त निकलवाना था, य मैं शायद आपके इस कारे में साथ ना दे सको, इसलिए एजमान, अपसे आपके कुटम से संबंदे सारे कारेक्रमों को मेरे स्थान पे रहकर मेरे पुत्र वेंकट आचारे हैं देखेंगे, तो ठीक है, आप ही बताईए वेंकट आचारे जी, मुहुरत तो मैं निकाल दू बेटा, जब से भाई साब हमें छोड़कर गए हैं, उन्हें तुम्हारे अंदर देखकर के ही हम सब जी रहे हैं, ये मत करो नर्जी मान चाचा जी, इतने सालों से हजारों लाखों खरीबों ने दुख छेले, उनकी आखों के आशू पोच कर उसमें खुशिया लाने का वस एक ही रास्ता बचाएं, इसका मैं मिरने ने ने चुक है, इस दिव्यकारिय के लिए मैं अपनी चान तक देने को तरिया, मुझे रोकि उससे जो भी स्थापना करेगा, वो उन्ही के नाम से करेगा, इसलिए पहले आपको नाग पंचम नाम का नाम करण करना होगा, स्थापना करने वाली जोडी को नरसिम्हा स्वामी जी का सबसे पहले विवाहोत्सव करवाना होगा, यही रीती है, अर्थात स्थापना से पह मूर्ती स्थापना के लिए तयार होते थे पर पता नहीं या तो भगवान ही हमसे नाराज है या इस वंश पर कोई श्राप है नाम करण करने के बाद मूर्ती की स्थापना नव होने की वज़ा से पिछली पांच पीडियों से कोई न कोई मर रहा है और अब अगर नर्सिम ने नाम करण कर लिया तो यह सब बाते जानते हुए इनसे शादी करने के लिए कौन तयार होगा बताएं कई साल पहले लोगों के सुक के लिए मूर्ती स्थापना करने गए मेरे पिता जी के साथ मेरे पतिक गुरुदेव ठाकुर जब चल बसे थे तब मैं दुख्यी नहीं हुई मैंने सोचा मेरे माईके का बोज उतर गया अब दुबारा उन्हीं लोगों की भलाई के लिए मेरे भाई का बेटा नरसिवा स्वामी जी के देवकार्य के लिए अगर उसका विवायत होना ज़रूरी है तो मैं अपनी बेटी का विवा इनसे कराने के लिए तयार हूँ परतु क्या आपके पुत्री भी विवाह के लिए सहमत है पंपसंभवाया पत्मलूचनाया पापनाशनाया प्तपूशकाया अपसे आप नाग पेंचल कहलाएंगे इस शास्त्र के हिसाब से आपको गर्प्रमंदिर में अखंड जियोती को जलाने के बाद स्वामी जी के आभुशनों के साथ अपनी हजारो एकड़ जमीन को अपने 45 गाओं के सब लोगों में आपको स्वयम ही बाटना होगा यही शास्त्र में लिखा है नाग पंचम जी का हार आशिरवात सुझाओं होगा दुबतों क्यों बच्चो तुम लोग अमेधु तक चाओ रहे हो जाओ जाकर सोजाओ रहने दीजी न बच्चे मेरे साथ ही सो जाएंगे लों जैसे बाते क्यों कर रहे हूं है जाओ तो लोग जाओ कर सो जाओ ग्लास दो यह ले अरुंधाती इनसे आशिर्वाद लो जीती रह बेटी आओ बेटी आप भी मेरे बेटी को आशिर्वाद दिजिये सदा सभगन लो बेटी क्या हो जीचू कैसे शुर्वात कुनों सोच रहे हूं क्या मैं अंधर आके सिखाऊं क्या यह देखिए जीचू बिना अब्भ्यास का अगर ब्राम्मा जीचू करें तो उसकी दाड़े मुझ चलने का डर होता है संबल कर आपको भी तो इस बात का ग्यान नहीं है तुझे तो तो परेशान क्यों है बेटी आप तो सब कुछ जानती है न मां मैंने उसकी शादी का फैसला किया लेकिन उसने इंकार तक नहीं किया मैंने जैसा कहा वैसा उसने किया उसे कोई तकलीफ ना हो वो दोनों हमेश्व सुखी रहे इसलिए मैंने यहां मौजूद सारे सारे बुजर्ग सुहागन से उसे आशरवात दिलाया अब तुम अपने आपको संभालो अरे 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 रहे दो बेटी मैं सब देखती हूं अब तुम लोग सब जाओ चलो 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 तुम भी इसके साथ अंदर जाओगी क्या जाओ नहीं मैंने जाओगी जाओ स्भी ने मुझे आशरवात दिया पर आपने मुझे आशरवात क्यूंसे दिया चाची देखो बेटी मेरा आशिरवात फहलेगां esse भी तुम्हें आशिरवात देने के लिए नहीं आयी हूं बेटी तुम्हें एक जरूरी बात बताने सब्सक्राइब करिए लिए लिए तुम्हारी मां यही चाहती है कि तुम देर्क सुमंगली रहो उसके लिए तुम्हें अपनी भूलानी होगी बेटी, वो इसलिए, क्योंकि अगर नर्सिमा ठाकुर तुम्हारे साथ संबन्द बनाएंगी, तो उनका ब्रम्भचारिक खत्म हो जाएगा, और उनके ब्रम्भचारिक होने के बाद अगर वो मूर्ति स्थापित करेंगे तो, वो अपनी चांद से भी हाथ द मानते हैं, इसलिए, बहतर होगा कि मूर्ति स्थापना होने तक, तुम अपनी सुहागराद से दूर ही रहना बेटे, ऐसा करोगी, तो तुम बहुत जल्द इस वंच को आगे बढ़ा पाओगी आव पहले, चया पूजा कर लेने हैं कि मनद से उल्द पाओगी प्रभ दिंदे घर्ष पाओ देखो मल पल्लू में सिक्कों को भर कर गाठ बानने पर बहुत सारे बच्चे पैदा होते हैं तुम्हें कितने बच्चे चाहिए यह गर उनसे भर जा इतनी चाहिए क्या हुआ तुम्हें कुछ से टर्ले करा है नहीं यह मेरी भक्ति है सुनिये जी मुझे कुछ कहना है आपसे आप जो करना चाहते हैं मतलब लक्षमी नर्सीमा ची की स्थापना करने के बाद ही आपका संकल पूरा होने के बाद आपकी हर खाइश पूरी करोंगी तुमने मुझे से नर्सीमा ठाकुर मान कर प्यार किया लेकिन अब मेरे नाक पंचम बनने के बाद भी तुमने मेरा मंगल सूत्र पहना मुझे समझने वाली लड़की मेरी अर्धांगी नहीं बनी यह मेरा सौभाग यह ना तुम पर सोर नहीं डालूंगा जैसा तुम कहोगी वैसा ही होगा आप तुम सोचाओ रंतती नाक प्रिया मैंने जो कहा था वो समझा दिया ना आपने जो कुछ भी कहा था उससे कहीं जादा कह दिया भाया वो कोई खुश खबरी तो नहीं देगी ना वो दोनों मिल पाएंगे तब ही ना भाया देखो तुम किसी भी हालत में ये बात नर्सी मठाकुर को नहीं बताओगी वचन दो ये बात नर्सी मठाकुर को नहीं बताओगी मुर्ली आया साब जी पीने के लिए पानी लेकर आओ चलता हो स्वामी साब जी दीदी दीदी रात में जीजु मुझे मारने वाले थे पता है उन्हें इतना घुस्सा क्यों आया था यह ऐसे क्यों चल रहा है मुरली यहां हो क्या हुआ है तुम्हें इस तरफ जैते हो त Mitte यह आते ही तन क्यों जाते हो पुलीस वाले ऐसे ही चलते हैं न दिदी मतलब मैं बड़ा होकर पुलीस वाला बनना चाहता हूँ यहाँ पुलीस बनना है तो काम पर नहीं जाते स्कूल जाकर पढ़ाई करते हैं इस भूल को ले जाकर मास्टरची को देना कहना ठाको साथ के यहां से अरुन पेदी दिदी ने दिया है दाखिला हो जाएगा मुरली आज से तुम्हारा काम है पढ़ाई करना चाता हो दीदी शाबाज अरुन थक्यान है वो कहना कि मुरिभी अच्छा काम करने के लिए किसी की आज्या लेना जरूरी नहीं करने के बाद किसी को भी समझाने की जरूरत नहीं लेकिन मुझे एक बात समझ रही है जी वो मैं फूल तो तुम हमेशा मुझसे ही मांगती थी लेकिन अभी फट से कहां से निखाई वह जादू था जी मैंने स्कूल में सीखा था वह फु यहां पर मौझूद सारे गाउंवालों को मैं ये संजैश देने आया हूँ कि आने वाली पूर्डिमा की रात को वीर नर्सिमा जी का नाम करण होना है इसलिए वीर नर्सिमा जी पहार पर से लक्षमी नर्सिमा जी की मुर्ती लाकर मंदिर में स्थापित करके गाउं में और पैतालिस गाउं के सारे लोग लक्षमी नर्सीमा जी के मंदी के सामने तयार रहें यह सूचना सब को दी जाती है अरे सुना जी सारे गाउं के बड़े बुज़र्गों को गुलावा भीज दिया है जी सर्कार चोटे तुम भी एक बार लिस्क देगी ठीक है आप सब विजय नगर से हैं आप रवी नाथ और ये आपके बड़े भाई कहिए हमें संदेशा मिला है मालिक कि मूर्ती स्थापना के लिए सारे गाउं में से हमारे गाउं को आगे रहना है इसलिए हम तीन दिन पहले ही आगा है मालिक इस्थापना के बाद रीती रिवाजों के अनुसार पूरे गाउं के साथ भगवान के दर्शन करने आएंगे मालिक इतने सालों के बाद लक्षमी नरसिमा भगवान जी अपनी करुना दिखाएंगे नहीं चौधरी ये लक्षमी नरसिमा भगवान की नहीं उनके आवतार स्वरूप हमारे भईया की महीमा है वीर नरसिमा ठाकर सारे गाउं के लोग अपनी तैयारियां कर चुकी हैं लेकिन सिर्फ वो रुद्रनाथ शामिल नहीं हो रहा है तुम तो मर्दराज की पती हो ना? मालिक दो दिन पहले ही तुम्हें तुम्हारे पती से मिला थे, सब ठीक तो है ना? अब क्या कहूं मालिक, खुद मेरे पती ने अपने हाथों से मेरा मंगा सुद्र तोड़ दिया, मेरो सिंदूर मिटा दिया, उस शैतान रुद्रनाथ ठाकुर ने जार डाल बे, मालिक, मुझे माफ कर देजे, मुझे जाने देजे, मालिक चाल से पहले ही आप मर गए, इस रुद्रा परिवार के रुद्र ना ठाकुर के घर में, पास्रे में हार होया मुर्गी के खेल में, मुर्गी क्यों न मर जाए, मरने की बात कान में नहीं पढ़नी चाहिए, समझा साले, रुख जाओ, यह सब देवनी गाउं की ही औरते हैं ना, तुम सब लोग इन ही औरतों के पती हो ना, औरतों को तिलक मा लगाती है, चूडियां मा पहनाती है, बालों में, पूल भी माही लगाती है, और मर्द मिलता है, मंगल सुद्र बानने के बाद, ये, अरे, रे, रे, क्या नसीब है तुम सब का, पती के हाथो ही विध्वा बन गई हो, ऐसी किस्मत दूसरी औरतों को कभी नहीं मिलता, वरना वो, नर्सिम्हा ठाकुर मेरे ही गाउ में धिंडोरा पिटवाएगा, जाकर उससे कहे दो, सर्वत पढ़ने पर उससे जलाने के लिए लकडिया ले आऊँगा, लेकिन मनत की लकडिया नहीं होंगी, क्यों, वो नर्सिम्हाई मर्द है क्या, मैं नहीं हूँ क्या, हमारे गाउ की तरफ कभी आये तो तुम्हारा यही हालोगा, ऐसा कहा वालिग, अमने गाउं की औरतों की इजट पर हाट डाला उसने, निकालो सल्वार, मुबंकर, गुस्सा तो देखो इसका, तुझे ही गुस्सा आता है क्या, हमें नहीं आता है क्या, तु हमसे कहेगा और हम तेरे पीछे चले जाएंगे, इस फीर नर्सिम्हा ने जब से नाक पंचम का नाम करण लिया है, उसके बाद से कोई भी काम, कैसा भी काम, इसकी अनुमतिके बिला यहां नहीं हो सकता, चाहे मैं भी क्यों नहूं, हमारे खांदान से, गाउं की भलाई के लिए, अगर कोई भी बाहर गया, तो उसके पीछे, यहां से से तो लोग साथ जाएंगे, और उन में से, कितने लोग वापस आएंगे, कितने लोग भारे जाएंगे, यह कोई नहीं जानता, इसलिए, अकेले जाना है, या सौ लोगो के साथ जाना है, इसका फैसला करने का हद सिर्फ नाग पंचम को है, और इनकी फैसले को हम सभी को पूरी मानिता देनी होगी, हाँ आप अपना फैसला सुनाइए नाग पंचम जी है, रूद्र ठाकूर, है, है, होज चिनारावे, हो, वीर नसिम्मा ठाकूर है, गाउं में बुलाकर बात करोगे, सोचा था, लेकिन मेरे ही घर आकर तू ऐसे दाहार रहा है, मतलब, मुझ से भेड़ने के बाद, तू यहां से वापस जा सकता है, क्या, मैं शेर की खाल पेना हुआ, गीदड नहीं, जो सिर्फ गीदड भपकी देता है, दुश्मन के घर में घुसकर उसे पटक पटक कर मारने वाला असली शेर हो, नसिम्मा हो, वीर नसिम्मा ठाकूर हो, ठकराने के बाद ही पता चलेगा कि कौन खड़ा रहेगा और कौन धूल मैं चाटेगा, तेरे तुबारा चिलाने से पहले ही तुझे मिट्टी में मिला दूँगा, तुस से लड़ने के लिए मैं ही क्यूं, ये मिरे आदमी काफी है, मरस वाले को, जिस पत्नी से शादी की उसे विद्वा बनाने वाली तुमारी इस हरकत की बजा से, उन्होंने त विर्दोष व्यक्तियों की हत्या कर दूँ, ऐसा जलात नहीं हूं मैं, तुमारी तलवार मेरे जिसम के आर पार हो जाए, लेकिन मेरी तलवार से तुम्हें खरोश तक नहीं आएगी, तुझे ये क्या मारेंगे, मैं तुरी च्छाती पर ऐसे बाल करूँगा, कि तेरा सुनी जी, सुनी जी, कहा है आप, सुनी ना, मा, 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 नानी मा भया, अरुंदती, क्या मारेंगे, क्या हो बिटी, क्या हो बिटी, बोली बोली दे रहे, वो कहां गये होंगे, मैं जानता हूं, कहां गये होंगे, रुद्रनाथ ठाकुर के घर पे गये हो, चाहे कोई भियाय सबको माड आता, थिर चाहे जितने भी लोग हो, मा, पीर नसिमा ठाकुर की, पीर नसिमा ठाकुर की, जी जाजी, आप अकेले क्यों गये, हम लोग मर गये थे, क्या, अच्छे कारे में सब को शामिल करना चाहिए, पर जहां जान का खत्रा हो, वहां अकेले ही जाना चाहिए, आज से ये औरतें सिर्फ हमारे गाउं की ही नहीं, हमारे घर की भी बेटिया हैं, एक इनसान के जान की किमत क्या होती, आज मुझे इनसे पता चला थे, जानता है मैंने तुझे क्यों बचाया, हलकी नोक अगर तेरी पीट के आर पार हो जाती, तो लोग वीर नरसिम्मा ठाकुर को पीछे से बार करने वाला कायर कहते, जा बचाले, बचाले अपनी चान, बहिया, आज से आपका कोई दुश्मन नहीं होगा, अगर कोई ऐसा हु लाम हूँ, वीर नलसिम्मा ठाकूर की, वीरmi नलसिम्मा ठाकूर की, जाने काफूर की, खाये भाईया, इस तरह क्या सोचते बैठे हैं, नहीं पिताजी, इस घर में रहते हुए हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं इसके लिए हमें बाहर निकलना पड़ेगा, उसके बाद देखना एक दिन में शान्त हो जाओ, कल तक वो सर्व घर में ही था आज लोगों के बीच में रहने लगा है मूर्ती की स्थापना के बाद लोगों के दिल में रहेगा, उसके बाद सब खत्म हो जाएगा अब तो से मरना ही होगा जब रहिए पिताजी, ये किस तरह की बाते कर रहे हैं आप, जब लोग भाईया के नाम की जैजै कार कर रहे थे तब वो मुझे साक्षाद भगवान नरसिमा की तरहे दिखाई दे रहे थे मैं उस महान इंसान का भाईय हूँ, ये सोचकर मुझे बहुत गर्व महसूस हो रहा है उसके दादा को मेरा दादा ने पालकी में उठाया उसके बाप को मैंने उठाया था ज? और अब उसके बालकी में बेढ़ाकर तू उसे उठायगा, चीच, चीच, चीच शर्म नहीं आती भाईया के बारे में ये विचा रहे हैं आपके पिता जी चीच, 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 भाईया के बारे में कितना जहर भ़रा internacional अंदर मुझे तो आज आपको अपना पिता बोलने में शरम आ रही है अगर उनके उपर बुरी नदर डाली ना तो वो लोग तो चाहे छोड़ भी दें लेकिन मैं नहीं छोड़ूंगा जान ले लूँगा आपकी इसे क्या हो भाहिया बेटी अरुंधते आजाओ यह सब क्या था चाचा जी इतने बड़े पुर्णेकार करने वाले नाग पंचम जी का ताया हाथ बनकर रहना है तो उसे मेरी तरह होना होगा इसलिए मेरा बेटा होते हुए भी आज मैंने उसकी परिक्षा लिया है सच्चाई का साथ देने वाले की कभी भी हार नहीं होती है इसे लिए तेरा पती ही जीतेगा आपकी बाते सुनकर में काफी डर गई थी शत्रु गवो ने आनी पहुँचाएगा यह सोचकर सब परिशान रहते हैं और इस घर में आप लोग ऐसी बाते कर रहे हैं यह सोचकर कुछ देर के लिए में काफी डर गई थी चाचा जी मुझे माफ कर दीजीगा तुम परिशान मत हो मेरी बेटी नाक पंचम जी को किसी भी दिशा से कोई परिशानी नहीं आ सकती है मैं हूँ न तुम सदा सुहागन रहोगी बेटी अशिर्वाद दीजी चाचाची इसमें गलत क्या है? पिता जी ने ठीक ही तो कहा था भाई, अब आगे की क्या योजना है? ए, धिरुपती के बाला जी मंदिर में भी इतना पैसा नहीं होगा जितना हमारे काउं के पहार वाले नरसिमा भवान के पास है जब तक वो पहार पे है, तब तक उनकी जायदा हमारे हाथों में है जिस दिन पहार से उतर गए, उस दिन पैताले इस गाउं के हजारों लोगों में वो दौलत मट जाएगी, समझे? इसका मतलम मूर्थी की स्थाफना नहीं होने दोगे भाई नहीं होने दूगा, नर्जिंबा ठाकुर जिन्दा नहीं रहेगा वो तो ठीक है, भाई वो राजे इंद ठाकुर जब तक जिन्दा है हम नर्जिंबा ठाकुर को किसी भी परिस्थिती में नहीं मार सकते जीजा सालित दोनों को मानना होगा एक भी नहीं बज़ना चाहिए उन दोनों की मौत के बीच में एक मिनिट का अंतर भी नहीं होना चाहिए तुम दूसरे गाओं के हो लेकिन जब से मुझे मिलेो तब से मुझे जीजा कहते हो जैसा हमने सोचा है अगर सच में कहीं वैसा हो गया ना तो मैं सच में तुम्हारा चीजा बन्जाओंगा यह तुन्हें क्या किया अपने शंभू को इस तरह बढ़ियाँ यह अपके ख्लाप शडिंद्र रचा जा रहा था आपको यहां अकेले किसे बुलाया था इसी नहीं आने के लिए कहा था न आपको अ पॉर का थ दिन भी पॉर्डनाद को मारने के लिए भैयाको अकेले ही बेजा गया था और आज भी इन्हें यहां लेकर अकेले ही आ गए तो चो अगर कहीं भाईया को कुछ हो जाता तो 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 मेरे साथ हूं अजया आगे से राजिंद्र के मामले में जरा समल कर रहिएगा वो सब ठीक है पर इन सब बातों के बारे में तुम्हें कैसे पता चाला यह सब तो मेरी आदत है फैर चेरे पर घुसा भी नहीं और बिना देखे वार किये और इसके बावजुद वो एक जटके में मर गए ऐसा कैसे यही तो हमारा होनर है भाईया बच्पन में पिता जी ने सिखाया था आपकी इफाज़त करने के लिए क्या हुआ आपको जी जाजी मुझे माफ कर दी जी जाजी मैं आपसे बात करना चाहता था पर वो आदमयों के साथ मिलकर आपके साथ ऐसा करेगा ऐसा मैंने सपने में भी नहीं सोचा था में सज कह रहा हूँ जीजा जी, क्या आपको मेरी बातों पर भरोसा नहीं हो रहा है? मैं अपनी बहला उनका पुरा कैसे चाहूगा? एक बात सुनलो बहला, अपनी चान देदूगा, लेकिन जीजा को कुछ नहीं हो देदूगा मैं, कुछ ने होने तुम का क्या हुआ है आपको भाईया इतना कुछ कह रहे थे लेकिन आप कुछ भी सुने बगएर वहाँ से चले आए क्या बात है मैं जो भी करता हूं लोगों की भालाई के लिए करता हूं इसे लिए मैं तुम्हारे भाई की भी भालाई चाहता हूँ भाया संभा की वज़ा से राजंद्र की बली चड़ गई हाँ रिष्टे और दुश्मनी में रिष्टा हार गया और दुश्मनी जीत गई यह सब आपका कमाल है संभा को मारकर राजंद्र को भाया से दूर कर दिया भाया का विश्वास जीतने के लिए अपने पांच लोगों की बली देनी पड़ी हमारे लिए नर्सिमा का विश्वास जीतना बहुत ज़रूरी है तभी हमारा काम पूरा होगा काम खतम होने तक न जाने और कितने लोगों की बली देनी पड़े बहुत अच्छा नाच रही है बहुत अच्छा पेटी बहुत करें यह सिस्टी करो चिस चिट में जो भी लिखा होगा वही सबको करना होगा समझ गये आप लोग अरून्दीती पहला चिट तुम निकाले लाठी दुमाना आया लाठी दुमाना अरे चोलो चोलो लाठी दुमाना अरुदती क्या हुआ छोटो पकड़ो इसे मुझे नहीं आता है जी तुमी ने तो कहा था किसी भी चीज़ को एक बार देखो तो मैं सीख जाती हूं मैं करके दिखाता हूं यहासे आ यहासे आ यहासे आ यहासे नुमाना अ चुप हो जाओ और सिर्फ शर्म की वज़ा से हम मर्दों से एक कदम पीछे अगर वो शर्म छोड़ते तो हमसे दस कदम आगे निकल जाए अरुन्धदी वहुरत को तलवार या लाठी उठाने की इजाज़त नहीं लेकिन आज तुम्हें शिव की शक्ति बनकर अपनी ताकत दिखानी होगी मैं भी खुमा सकते हूं इससे बहतर आप क्या घुमाएंगी बोटल का ढगकर आओ वीर नसिमा आओ ये हमारे वंश के मुख्य पुरुष्टी नाक पंचम जी का सिंहासन है इस पर तुम बैठोगे बैठो कि तुम्हें इस तरह यहां बैठा देखकर स्वर्ग लोग को सिधार गए मुझे तुम्हारे पिताजी यादा रहे हैं कि महूरत निकला जा रहा है जाये नाक पंचम जी कि कर दो इसे बिलेखंगेश तुम्हें जाराण जाँ भिलत को सिंहादी अजादी उल्owy कि अधा है मुझे जाए लिए बैट फुम्हें आग झाल कि अजा बैड़ बैड़ लाबिम्हारे दोटे कि गत्पटुम्हिं जाओवज झाल झाल विरेंद्र अग्वान हमारे साथ रहे इसलिए हमने यह दीप चलाया कि उस दीपक की रक्षा करने तु खड़ा होगा विरेंद्र मेरे घरवालों से जब तक खबर नहीं आती तब तक इस जोती को कुछ नहीं होना चाहिए मेरी जान भले चली जाए लेकिन इस जोती को बुजने नहीं दूंगा मलिक शुब मुर्थ पर मूर्ती स्थापित होकर रहीगी आज अखंड जोती चला दी गई है अगर मूर्ती की स्थापना भी हो गई तो बेखारी बंद कर रह जाएंगे हम लोग पीवी को लाठी चलाना सिखा रहा है तलवार हाथ में देगा हूँ हूँ क्या हूँ अगर वो तलवार चलाना सीख गई तो बाद में हम उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे तब वो एक कमजोर आरत नहीं रह जाएगी हमसे बुकाबला करने की ताकत होगी उसमें ऐसे हालात में उसका वंश तो खत्म नहीं होगा हमारा ही वंश खतम हो जाएगा दस्त लोगों का भला करना हो या फिर एक का बुरा करना हो समय के साथ साथ अपने कदम बढ़ाने होते हैं आहिस्ते आहिस्ते अपने कदम बढ़ाओ ऐसे डस नहोगा कि सांस तूटने पर यह एहसास भी नहों कि सांस तूट रही है मा मुझे आ क्या तुझे बेटा संभल कर जाना और अपना खयाल दखना बेटी अरंधती जाकर मंदिल से इन्हें तीका लगाने के लिए रूली लियाओ जी माची नाक पंचंजी आईए मैं आपको तिलत लगा देती हूँ पवन ठाकूर रूद्रशेखर ठाकूर उस तलवार को नाक पंचंजी को सौब दीजिये ये विश्णु कहां चला गया विश्णु घर पर नहीं है बेटा दरसल वो खुद ही मूती स्थापना के सारे काम को देख रहा है उसका पूरा द्यान तुम्हारे ही उपर है ऐसे भाई का होना स्वभाग्य की बात है सुदिये जी वो कार्य बुरा होते ही आप घर आ जाएंगे ना आजाओं आरुन्दादी आप सबसे एक अदम आगे ही रहेगा जी मैं आपका इंतिसार करूगी वीर नस्तिमा ठाकुर्की ये वीर नस्तिमा ठाकुर्की ये ज़मान आचार्य जी पहार पर जलाया स्वामी दी के एकधंड जोती के साथ ये आएंगे तब तब आपको ठाकुरवंज की पक्वो धरन किये रखना होगा गाउवालों के आसु पोशने के लिए मैं हमेशा तत पर रहूँगा उनके दुख दर्द मिटा कर उन्हें खुश रखने के लिए अपनी जान तक देनी पड़ी तो मैं पीछे नहीं अटूँगा लेकिन आज मेरा पहला कार यह इश्वर के लिए हो रहा है यह मेरा सब्भाग्य है दीर नर्सिम्वा स्वामीजी ने मूर्ती के स्थापने कर दी है अरुन्तती अभी आई जीसे कहा तो वैसे एक अदम आगे ही रहे आप पानी पीएंगी नहीं पेंगे फ़ल खाएंगे यह भी नहीं मैं फ़लो का रस लेकर आती हूँ हाँ मैं भी कितनी पागल हूँ मैंने आपके लिए दूद गरम करके रखाए अभी देती हूँ इसे क्यों देख रहे हैं संदर लग रही हूँ ना सुहाग रात पर मैंने मना किया था इसलिए अभी तक आप मुझसे नाराज है ना रुख ये बताती हूँ मैं क्या करूं जी सब आपकी वज़े से किया एक बार माफ कर दीजिये ना बात भी करिये ना अरुन्धती मुझसे एक वादा करोगी एक वादा ही क्या मैं तो आपके लिए कुछ भी कर सकती हूँ एक जपी दूँ मेरे हाथों होने वाली मूर्ती की स्थापना किसी वज़ा से रुख गई है ये कारे अब तुम करोगी मैं करूंगी ये कारे वादा करो मुझसे महाबलारी अभी आई मुझसे आपसे बहुत सी बाते करनी है एक मिर्ट बाती हूँ क्या हुआ सब क्यों रहें क्या हुआ क्या हुआ रादा क्या बात है बेटी अनर्थ हो गया बेटी अनर्थ ये आप क्या कह रही है माजी अमें भगवान पर बहुत भरोसा था लेकिन पता ने भगवान ऐसा क्यों किया हुआ क्या बात कर रही है आप छुटी चाची नमारा पती अब कभी नहीं लोटेगा रहुरूं चुप करो सब लोग आप लोग पागट हो गएंग yağ मेरे पती अन्दर है आप सब लोग क्या बूलरहें सब का दिमाग खराब हो गया है क्यों विश्वास नहीं हो रहा हूं मैं अपने पती को साथ लेकर आती हूं तब विश्वास करना पता नहीं क्या वोल रही है सबके सब देखें ना ये सब लोग बेटी बात कर बेटी बताना तेरा पती कहां है कहां है ना रहे हो ये सब क्या प्या पी ना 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 से ऑगो ये सब क्या हो ये जो बेटा रहे है न जो जो हुआ हुआ है यहारो, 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 यहारो! कर दो कर दो कर दो मंदिर में दिया चला करके बगवान के सापने नार्याल तोड़ने के लिए अंदर गए थे पता नहीं एसी क्या भूल हो गई जो बगवान को इन पर इतना गुस्सा आ गया कैसे हस्ते हस्ते अंदर गए थे लेकिन भाव नहीं आ पाए और राजे द्रुगात कि वली बगवा ने क्यों ले ले लिए सुवज में नहीं आता मैं यह क्या हो गया रखता है कि बगवान की मर्जी नहीं थे कि यह रहा है लोगों के लिए मैं कुछ भी करने को तयार मैं सका था इसकी महान था तो देखो मैं आपसे बाता नहीं कर पाई मैं अब बादा करती हूं मैं मूर्दी की स्थापना मैं पूरी करूंगी मैं पूरी करूंगी अरुन्दती यह क्या कह रहे है बोला अरुन्दती क्या हुआ तुझे बेटी अरुन्दती अरुन्दती नहीं नाक पंचल माता हूं मेरे पती का नाम नाख पंचल रखा गया था उसी दिन से मैं उनकी आधी हो गई थी अब मैं अपने पती से बाधा कर रही हूं इनके संकल को नाख पंचल माता बनकर मैं पुरा करूंगी मैं इस थापिस करूंगी बेटी बेटी अपने वन्ष की प्रतिष्ठा को बढ़ाने के लिए तुमने जो फैसला लिया है वो एकदम ठीक है एकदम सही है जिस घर में मृत्ती होती है वहां अगर शांती का दीपक जलाया जाए तो मरने वाले की आत्मा घर के आसपास ही भड़कती है ऐसा सुना है इसलिए मैं जब भी आँखे खोलता हूँ तो मेरा नरसिम्हा ठाकुर मेरे सामने आकर ये कहता है कि ये देवकारे पूरा होते ही हमारे घर में बहुत बड़ा त्योहार मनाया जाता आप सब ये मान लें कि मैं जिन्दा हूँ इसलिए आप सब ही घर वाले अपना अपना मुँ मीठा करें इसलिए मैंने खीर बनवाई है थोड़ा थोड़ा खाकर सब उसकी आत्मा को शान्ती पहुँचाओ नरसिम्हा ठाकुर को याद करके खाओ क्या हुआ बेटी सो रही थी क्या नहीं चाचा जी सोच रही थी मूर्ति की स्थापना के बारे में ही ना हाँ चाचा जी यह नहीं हो सकता में चाचा ची मैं मूर्थी की स्थाप ने से वादा किया है मेरे बेटे ने भी मुझे बादा किया था किसी को भी मारने से पहले उसके एक रिष्टे कि इन उपक्त को हमेशा जलते रहना चाहिए जलाइए अ कि आ पंदी ची जजमा गलती से जयोत बुझ गई इससे दुबारा जला दीजिये ठीक है चोटो, बुरा किया तुने? बस बस अब कुछ मत कीजे भईया थोड़ी तेर और सहलीजे भईया ये क्या किया भगवान भगवान ये सब क्यों किया तुने सत्ता पाने के लिए या जबीन हड़पने के लिए सोचा था इस गाओं में बदले की भवना खत्म हो गई है लेकिन वो मेरे ही घर में पनप रही है ये दिखा दिया तुने सिर्फ तुझे ही नहीं उधर देख राजेंदर नाथ को भी तेरे साथ ऊपर भेज रहा हूं चाचा जी आप भी हां मैं ही हूं तेरा चाचा हूं तेरा ही चाचा हूं मेरी आखों के सामने पीड़ियां बदल रही है पर हमारा नसीब नहीं बदल रहा है वो वैसा का वैसा ही रह गया और तुम लोग गाउवालों से जैजेकार जैजेकार करवा रहे हो हमाने जाने वाले लोगों का सिर्फ हिसाब किताब ही देखते रहे है मेरा बेटा जब ज से कटवा डाली और इसी लिए ये सब करने के लिए हम तुमसे अलग नहीं हुए तुमारे घर पर ही रहे अपने ही घर में कुत्तों की तरह रहते थे हम पालकी में बैठे हुए भगवान को अगर लोगों के सामने धक्का देकर फेक दिया जाए तो ऐसा करने वाले की लोग चाल ले लेंगे पालकी पर बैठने वाला ही किसी पालकी पर बैठे वे आद्मी को गिरा सकता है इसलिए हम लोग हमेशा तुम्हारे साथ ही रहे है अजारों एकर सभी करोणों की धन्दौला सोना शादी ये समेरे होंगे समझ ले तेरी कर्दन मेरे जबड़ों में आ ही गई काटकर मार सकता हो तुझे लेकिन मैं अपने वंच को मिटाना नहीं चाहता बाग यहां से और अपनी चान बचा पन्चल कोना नक्ष्मी नर्सिमा स्वामी इस वंच के लोग भी आपकी स्थाफना करेंगे ये मीर नर्सिमा ठाकोर तुबारा इस वंच में पैदा होकर आपकी मूर्ती की स्थाफना अबश्य करेगा सैन करो बैटी सैन करो यह सब तुम से पहले ही ऊपर चले गए है वेटी नर्सिमा ठाकोर को याद कर तो ऊपर चले गए विश्वास गादी यहीं है माव अपरो यहन इस कोते हैं शे मते हैं वेढ़ो यहीं liches Techn伏 को यहीं सैन कीक्षार्ड की अद्ढें circus यह जगत जननी का नगहें तुम्हारी रक्षा करेगा जय मातार बाटो बाटो सोने बीचो अगर मेरे संकल्प के बीच में किसी ने भी आने की कोशिश की तो उसे यह शरीर नहीं मिलेगा सिर्फ राख ही मिलेगी दफा हो जाओ सौमी जी मैं हूँ ना अभी चलो सौमी जी तुम्हारी शादी को कितने दिन हुए हैं? दो दिन हुए हैं पती और पत्मी पहली तीन रात अपने घर में साथ सोते हैं तो ब्रह्म काट पड़ जाती है जब आत्मा एक शरीर में तीन दिन तक सोती है तो ब्रह्म रंद्रम से प्राण निकल जाते हैं तो सोही ने मुझे नहीं मिलेगी क्या? अगर वापस चाहिए तो आज की रात किसी भी हाल में उसे सोने नहीं देना अगर उसे सोने नहीं देना है तो जिस घर में वो रही है वहाँ श्री चक्र बूजा करनी होगी नमस्दे स्वामे मस्काट आये अन्दिंबार तुम्हारी पत्नी ने जो कपड़े पहने थे में लियाओ जाओ फ़िर हो बुम्हारी प्या फोर्म स्वार चाट आये जो जाओ ओम श्री चक्राय नमा चक्रदेविये गंथम परिगथम्यावी अपने पती से जो तुने वाधा किया था उसे पुरा करने का समय आ गया है उसे पुरा करो बेटी अरुन्धदी मैं हूँ विक्कटा चारे आपके वन्ष से जुड़े उस भगवान की स्थापना की जिम्यदारी को मेरे पिता ने मुझे सौपी थी मूर्ति स्थापना के रुके हुए कारी को पूरा करने है तू मैं अपने प्राण हाथ में लेकर प्रतिक्षा कर रहा हूँ पता है क्यों? उस वीर नरसिम्ह ठाकुर जी के पराक्रम को में जानता हूँ उस पुनीत कारी को पूरा करने है तू आप यहां आई है जब मैंने ये सुना तो मुझे अतनत प्रसनाता की अनुभूती हुई परंतु वो देव कारी है इसलिए पराय शरीर में बसी आपकी ये आत्मा सुयम उस कारी को संपन्न करना चाहती है मेरे पती विर नर्सीमा ठाकुर के वन्ष में जन्मे चंदन ठाकुर से ही इस कारी को संपन्न करवाईए सारी तैयारियां कीजिए ओम चक्रदेवी ये नमा ओम श्री चक्रा ये नमा ये लो नर्सीमा ठाकुर की तल्वार जब तक उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े नहीं करोगे तुम्हारे जीजा की आत्मा को शांती नहीं मिलेगे हुआ निगये अगर इसे वज़े से वो तुमसे बच भी गई तो हम उसे नहीं छोड़ेंगे वो जिस कारे को करना चाते उससे पहले हम उसे मार ड़ालेंगे निया थियन रुको पर अ besar- plugins उसके पास जा रहे हैं यह तो हमारी वरा रही है यह चलो चलो चुपताओ चलो चलो उसके पीछे चलो स्क्राओन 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 झाज जो ओूए दूएर पोल्फ. पोल्फ अन्हो. झाज जााव झाज जाण। झाजनीillos एए इसे खेर लो नहीं समादी के पास कैसे यह समादी सोने की जगह है क्या मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे बहुत डर लग रहा है पुझे चाने दीजे प्लीज बहुत डर लग रहा है तुम्हें ये लिजे पकड़िये से ये श्री चक्र हमारे गुर्कुल की गुरु राशी है ये बहुत शक्तिशाली है तुम्हारे पुर्वजों ने लिया था इसे रक्षा कवच के रूप में लिया होगा इस रक्षा कवच को जिस जगए पर होना चाहिए था उस जगए पर नहीं है ये भी एक कारण है इसे ले जाकर यदास्थान पर रख दो मेरे जीजा को इन ही आतों से माला था ना छोड़ो जी लेकिन ये आत्मा हमेशा उस दैवकारी को पूरा करने के लिए वो तुम्हारी पत्नी के शरीर में कभी भी गुसने की कोशिश करती रहेगी इस वंश में जन्मे हुए तुम अगर उस दैवकारी को पूरा करोगे तो इस आत्मा को शंती मिल जाएगी लेकिन ध्यान रहे तक तक किसी भी हालात में ये आत्मा बाहर नहीं आनी चाहिए इसे सभाल कर ले जाकर नाग पेंचल माता की समाधी से तीन कदम दूर पृत्वी में गाड़ देना उसके बाद बिना पीछे मुड़े चले आना अगर आप से कोई भूल होती है तो वाहर आई आत्मा को मैं किसी भी तरह रोक नहीं पाऊंगा सोयम साक्षात शिरी चक्र सुरूपनी मा भी तुम लोगों की कोई मदद नहीं कर पाएंगी सभल कर जी सोमी जी विजयी भावा एए! अरुन्धती, वहरत को सलवार या लाठी उठाने की इजाज़त नहीं! लेकिन आज तुम्हें शिव की शक्ती बनकर अपनी ताकत दिखानी होगी! जुहाओ आप मैंने एकॉए मुझे छोड़ दो मुझे मत परो मुझे मत परो मुझे मत परो यह वीर नर्सिमा ठाकुर का लिया हुआ संकल्ब है इसे कोई नहीं रोक सकता यह होगर ही रहेगा रायन सिमा में देवरुनी कोंडा नाम के एक छोटे से गाउं में कुछ दिन पहले एक अद्भुद घटना घटी जिसने पुरे राष्टर को ही हिला कर रख दिया है सिर्फ इतना ही नहीं इस गाउं की एक औरत खुद को नाक पंचल माता की आत्मा बताती है कुछ सल पहले पेंचल कोना ने लक्षमी नर्सिमा स्वामी की मुर्दी की स्थापना करनी चाही थी उस समय उन्हें कुछ लोगों ने शड़ी अंतरे रचा कर उन्हें और सारे घरवानों को बुरी तरह मार दिया था और अब वो आत्मा स्थापना का काम पूरा करने के लिए उसके शरीन में है ऐसा वो कहती है इन सब के चलते उस नाख पंचल माता के समाधी और कुछ लोगों की लाशे मिली यह सर अम सब बंदोवस्त कर देंगे सर ओके सामना नहीं करने वाली है और जिसमें कोई भी समस्या खड़ी हो सकती है लोग बहुत ही उद्देशी थोकर एस पीजी को इंफॉम कर दिया है क् सर मेस्टर मॉरली मैंने अब तक अपनी सर्विस में ऐसी अनकही अंदेखी बात आज तक नहीं देखी है अगर इस विश्या पर हमने तुरंट कोई आक्शन नहीं लिया तो पूरा देश तहस नहस हो जाएगा ये बात अभी हो मिनिस्टर साहब ने फोन गर के बोली है अब इसे रोपना हमारे बस में नहीं सर तुम जल्दी से जाकर सच और जूट का पता लगा के उस नाग पेंचल माता को मान कर लोग जिसकी पूजा कर रहे हैं अगर वो ढोंगी निकले तो उससे तुरंट अरेश्ट कर लेना आत्मा को करूं या उस लड़की को क्या आत्मा हां सर ये कार वो आत्मा ही करवारी है ऐसे लोगों का कहना है ठेक है लेकिन कोई जान नहीं जानी चाहिए और किसी को भी किसी तरह की परिशानी नहीं होनी चाहिए जैसा भी डिशिजन हो तुम स्पॉर्ट पर ले लेना थे मैं तुम्हें पूरी पावर्स दे रहा हूं ओके सर वाल दे वेस्ट कि इस मुर्ठी कि स्थापना को देखने के लिए देश के कुने कुने से भग भारी ताधार में आ रहे हैं बगतिंके सुविधा के लिए सकाने बसों के सुविधा बढ़ा दी है किसे बेदर की समस्या ना हो इसे लिए कुलिस परशासनी पक की तरह से बंदबस किया हुआ है यहां आये सारे भक्तों का कई साल पहले मेरे पती के शुप चिन तक होकर आज भी हमारे परिवार का गौवर बढ़ाने वाले राम नातव शिवराज के साथ मैं स्वागर करती हूँ इस मूर्ती की स्थापना का कारय पूरा हो चाने के बाद उस अखंड जोद को कोई हानी नहीं होनी चाहिए इतने दिनों से भगवान की स्थापना किये बिना एक वीरान इलाका बना हुआ था ये पर मूर्ती की स्थापना के बाद पवित्र भूमी बनकर कई उचाईयों को चुएगा ये यहां के पैतालीस गाओं के लोग सुख और शांती से चीहेंगे और इस बात की सारी जिम्मेदारी लेंगे रामनार और शिवराज मिंचल माता की जाए बिंचल माता की है बिंचल माता की है आप महान है माता हम पर विश्वास करके आपने इतनी बड़ी जिम्मेदारी सौपी है इस मंदिर के हम ध्वज स्तम बनकर खड़े रहेंगे दीदी मोरली आखिर करही दिखाया तुमने अरुम्ध दीदी पुलिस वाले कभी नहीं रोते बल्कि लोगों के आसुप मूचते हैं दीदी आप इस देवकार को करवा रही हैं मैं यहां बंदोबस्त में आया हूं बेटी गर्भ मंदिर के इस पुनीत कारी को कुछ कारणों की वज़े से दोबारा शुरू करना पड़ रहा है वीर नर्सिम हठाकुर ने नाग पंचम बनकर जिस अखंड जोती को जलाया था कई सालों से पारंपरिक रूप से जलती चलिया रही है वो कुछ देर बाद पहाड से यहां आ चाहेगी आपके द्वारा प्रजुलित ये दीपक उस दीपक के साथ मिलकर अखंड जोती बनकर हमेशा जलती ही रहेगी इसे जलाओ बेटी और हाँ बेटी पहाड पर अखंड जोती की रक्षा में बैठे वीरेंद्र आपके आदेश के बाद यहां आ रहे है दिदी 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 अरुंद दिदी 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 परादा आपके दिदी अच्छी दो हुले अच्छी दो हुले कितने सालों बाद सबका सबना फूरा होने वाला है बीबी अरुंद हाला हुले बादा आपके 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 आये अरुंचा साइब करे आपके आपके आपकेanken बादा याफ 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 मुझे बात्मारी हमसे गवसर कुछीए मजे आप देजिए मुझे आपकर देज्व नहीं cup देख , नहीं माफ किजी चुजितर भी अ अा रखा एंग रादा बहन लगाव तिलक सिद्धी सिद्धी सोहीनी सिद्धी सिद्धी अमवा मेरी पेदिको सिद्धी रूटन बेटी सिद्धी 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 सोहीनी सिद्धी अब आप लो लक्ष्मी नर्सिम्ह भगवान का अशिरवाद देखें